Praise the Lord. आज सुबह मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि विश्वास से चलें। भजन संहिता 3, जब दाऊद संकट में पड़ा, जब दाऊद के जीवन में विपत्ति आई, जब दाऊद को मारने के लिए अबसलोम उसका खुद का बेटा दाऊद को मारने के लिए निकल पड़ा और दाऊद उससे बचने के लिए दर दर भटक रहा था, उस समय दाऊद ने इस भजन को लिखा और उसमें कहता है कि लोग कहते तो हैं कि वो मेरे प्राण को नष्ट कर डालेंगे, क्योंकि मेरा बचाव अब परमेश्वर नहीं करता है। लोग कहते तो हैं, परंतु मुझे इस बात पर विश्वास है कि यहोवा मेरी ढाल है। दाऊद के जीवन में संकट है, वो परेशानी में है, वो विपत्ति में है, परंतु दाऊद अपने अंदर इस विश्वास को पैदा कर रहा है, इस विश्वास को उत्पन्न कर रहा है कि परमेश्वर उसकी ढाल है। जिस प्रकार परमेश्वर ने पिछले दिनों उससे संकट और मुसीबतों से छुटकारा दिया, परेशानियों से छुटकारा दिया, उसी प्रकार परमेश्वर उसे आज भी छुटकारा देगा। वो इस बात पे विश्वास कर रहा है कि परमेश्वर चारों ओर मेरी ढाल है, और जब परमेश्वर मेरी ढाल है तो कौन मेरा विरोधी हो सकता है, कौन मुझे मार सकता है। दाऊद कहता है कि परमेश्वर मेरे मस्तक को ऊंचा करने वाला परमेश्वर है, वो मुझे कभी भी लज्जित नहीं होने देगा, वो मुझे कभी भी शत्रु के हाथों में नहीं करेगा, क्योंकि जब कभी मैं परमेश्वर को पुकारता हूं, परमेश्वर मेरी प्रार्थना का मुझे उत्तर देता है। मेरे प्रियो, ये विश्वास दाऊद अपने अंदर पैदा कर रहा है कि परमेश्वर मुझे संभालता है, वो 10,000 लोग मेरा कुछ भी नहीं कर पाएंगे। परमेश्वर मेरी प्रार्थना का उत्तर देता है, परमेश्वर मेरे मस्तक को ऊंचा करता है, परमेश्वर मुझे लज्जित नहीं होने देता और परमेश्वर मेरी ढाल है। उस संकट के समय, उस परेशानी के समय दाऊद अपने अंदर इस विश्वास को पैदा कर रहा है। मेरे प्रियो, आज हम जब परेशानियों में हैं, आज हम जब मुसीबतों में हैं, आज हम जब इस कठिन समय से गुजर रहे हैं, तो हमें भी जरूरत है हम अपने अंदर दाऊद की तरह इस विश्वास को पैदा करें कि परमेश्वर हमें संभाल लेगा। चाहे हमारे विरुद्ध कितनी भी योजनाएं बन रही हों, चाहे हमारे विरुद्ध 10,000 सैनिक छावनी डाले हुए हों, परंतु हम तब भी शांति से सोएंगे, शांति से लेट जाएंगे, शांति से रहेंगे, क्योंकि परमेश्वर हमें संभालता है। हम अपने अंदर उस विश्वास को पैदा करें कि जब कभी हम परमेश्वर से प्रार्थना करेंगे, परमेश्वर निश्चय हमारी प्रार्थनाओं का उत्तर देगा। परमेश्वर मुझे लज्जित नहीं होने देगा, परमेश्वर हमेशा मेरे मस्तक को ऊंचा करेगा। परमेश्वर चारों ओर मेरी ढाल है, मुझे बचाने वाला है, मुझे छुड़ाने वाला है। तो निश्चय परमेश्वर आपको इन दुख, बीमारी, परेशानियों से, इस कठिन समय से, इस विपरीत परिस्थिति से आपको छुटकारा देंगे। वो आपको संभाल लेंगे, आपको लज्जित नहीं होने देंगे, वो आपकी ढाल बनेंगे, आपकी प्रार्थना का आपको उत्तर देंगे।